नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। पिछली वीडियो में हमने pharmacist प्रीवियस question paper के ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री तक क्वेश्चंस जो है वो डिस्कस कर लिए थे। आज हम पार्ट थ्री शुरू कर रहे हैं, इसका पार्ट थ्री, और इसमें हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर से स्टार्ट कर रहे हैं। तो question number twenty four is prazosin an anti hypertensive agent is a, तो पैराजोसिन जो है हमको पता है ये ड्रग है, एंटी हाइपरटेंसिव की ये ड्रग है। क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन उठाया गया था। पैराजोसिन जो है वो एंटी हाइपरटेंसिव की ड्रग है, लेकिन वो कौन सी क्लास में आती है? तो वो अल्फ़ा ब्लॉकर्स के अंदर आती है। अल्फ़ा ब्लॉकर जो है इसकी क्लासिफिकेशन का एक पार्ट है और उसी के अंदर आती है पेराजोसिन, टेराजोसिन वगैरह। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसका आंसर है ए ऑप्शन सही। Question number twenty five, curcuminoids are present in, जो कुरकुमिनोइड्स होते हैं एक कॉन्स्टिट्यूएंट है हमारे पास, एक्टिव फॉर्म में है ये, तो ये कौन से ड्रग के अंदर एक्टिव फॉर्म में है? तो ये आ, इसका ऑप्शन देख लीजिए। इसका ऑप्शन है कोल्चिकम, हल्दी, कैशिया और अकेशिया। तो इनमें से किस में ये आ, होती है, प्रेजेंट होता है कुरकुमिनोइड? तो इसके नाम से ही जो है कुरकुमिन, जो अगर आपको पता है कि टर्मरिक का एक्टिव कॉन्स्टिट्यूट कुरकुमिन है, तो कुरकुमिनोइड्स उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो इसका सही जवाब है option B turmeric. Now question number twenty six, the ten primary ridges of coriander are. दस प्राइमरी रिजेस कौन सी हैं कोरिएंडर के, प्राथमिक रिजेस कटक कौन सी हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, वेवी होती हैं इसकी और not prominent. Next question twenty seven, mace belongs to which plant family? कौन सी प्लांट फैमिली से बिलोंग करता है ये, संबंध रखता है मेस? तो ये हमारे पास ऑप्शन नंबर सी इसका है, मिरिस्टिएसी फैमिली से जो है ये जावित्री का जो फल है, जावित्री जो है मिरिस्टिएसी, मेस से मिरिस्टिएसी फैमिली से ये संबंध रखता है, बिलोंग करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखेंगे, vasopressin is released from. Vasopressin कहाँ से निकलता है? तो ये आपको आपके हॉर्मोन्स जो है, अगर आपने, मैंने हॉर्मोन्स के ऊपर वीडियो बनाई हुई है प्रीव्यू में, आप उसमें चेक कर सकते हो, बहुत अच्छे से समझाया गया है, कभी भूलेगा भी नहीं आपको, इस तरह से ट्रिक बनाई हुई है। तो वैसोप्रेसिन जो है वो इसमें ऑप्शन है parathyroid, hypothalamus, pituitary, pineal gland. तो इसका सही जवाब होगा वो है, अगर इसमें पिट्यूटरी लिखा होता, इंटीरियर, पोस्टीरियर, इंटरमीडिएट, तो काफ़ी कंफ्यूजन हो जाता, लेकिन इसमें डायरेक्ट पिट्यूटरी है। वैसोप्रेसिन जो है पिट्यूटरी का हार्मोन है और ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी का हार्मोन है, ठीक है।
इसमें ऑक्सीटोसिन और ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन दो निकलते हैं पोस्टीरियर से, तो ये इसका सही जवाब होगा option C pituitary gland. Question number 29, example of an और एंटीऑक्सीडेंट। एंटीऑक्सीडेंट किसमें इनमें पाया जाता है? कैफीन, ओरिनेस, डॉक्सीडेन और गैलिक एसिड। तो गैलिक एसिड जो है उसमें जो है गॉलनट्स वगैरह या फिर जो टी लीव्स होते हैं इसमें पाया जाता है गैलिक एसिड, और ये एज एन एंटीऑक्सीडेंट काम करता है। एंटीऑक्सीडेंट मीन्स उसे कि ऑक्सीडेशन नहीं होने देता सेल्स में, और कैंसर थेरेपी में ये भी ये यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। तो ये जो है हार्म नहीं करते हमारे जो नॉर्मल सेल को हार्म नहीं करते। Next question is repeated administration of drug result in cell receptor blockage, this is known as repeated administration. अगर हम बार बार दवाई को ले रहे हैं, बारंबार दवाई का प्रयोग कोशिका रिसेप्टर ब्लॉकेज में परिमाणित होता है, यह जमा, यह जाना जाता है। अगर आप रिपीट पे ये खा रहे हो, दवाई ले रहे हो कोई भी, ठीक है, तो उस सेल रिसेप्टर ब्लॉकेज हो जाता है, है ना, कोई चीज़ बार बार ले रहे हैं दवाई, तो वही ये इस इन ऑप्शन जो दिए गए हैं क्या बोलेंगे उस, इनमें से किसको बोलेंगे उस चीज़ को, मतलब जो मैंने दवाई खा रही, मान लो मैं पैरासिटामोल ले रही हूँ, ठीक है, और जो मेरा रिसेप्टर था जहाँ पर वो एक्ट कर रही थी वो ब्लॉकेज कर देता है, तो उसको क्या शब्द हम बोलेंगे? तो हम उसको बोलेंगे, इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए टैकीफाइलैक्सिस। जो आइडिनोसाइनक्रेसी होती है उसमें तो आ, क्या होता है कि जैसे मैंने कोई ड्रग ली, उसका जो है वो रिस्पॉन्स है ही नहीं, उसके अलावा कोई और ही रिस्पॉन्स आ रहा है, ठीक है, रिजल्ट कुछ और ही आ रहा है, तो वो आइडियोसिंक्रेसी होगी। टॉलरेंस में क्या होता है कि अगर आप एक ड्रग को बार बार ले रहे हो तो कुछ टाइम के बाद उसका इफ़ेक्ट जो है वो बिल्कुल कम होना शुरू हो जाता है, तो टॉलरेंस पावर कम हो जाती है ड्रग की, तो वो टॉलरेंस हो गया। अगर कुछ इस तरह से पूछा होता तो हम टॉलरेंस लिखते। सिनर्जिज्म क्या होता है कि कम्बिनेशन ऑफ दो ड्रग अगर हम दे रहे हैं और उनका इफेक्ट ज़्यादा हो रहा है, मान लो हम लोग सिंगल सिंगल दे रहे हैं ड्रग, दो ड्रग एक सिंगल दे रहे हैं और दूसरे भी सिंगल दे रहे हैं अलग अलग, तो उतना इफेक्ट नहीं आएगा जितना उनका कम्बिनेशन में आ जाता है, ठीक है। Now next question is benzalkonium chloride is used in eye drop in the concentration of, किस कंसंट्रेशन में बेंजलकोनियम क्लोराइड दी जाती है, ठीक है। तो ये हमारे पास इसका सही जवाब है 0.01% वेट अपॉन वॉल्यूम। जो बेंजलकोनियम क्लोराइड है ये टॉक्सिक हो, होता है और ये सफाई सफाई के काम यूज़ किया जाता है, लेकिन आई में आई में जो है ये ड्राइनेस के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब होगा 0.001 और ये एक प्रिजर्वेटिव है Benzalkonium chloride is a preservative. जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the complete separation of two phase in emulsion is called. दो फेसेस का दो फेज हो गया, जैसे ऑयल है वाटर है, इनका कंप्लीट सेपरेशन क्या कहलाएगा? तो क्रीमिंग कहलाएगा, सेडिमेंटेशन, क्रैकिंग या लीकिंग। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी क्रैकिंग। क्रीमिंग में तो हमारे पास मिल जाता है तो क्रीम बनता है, क्रैकिंग हमारे पास क्या होती है, जब वो दोनों सेपरेट हो जाते हैं, दोनों मिक्सचर ऑयल अलग हो जाएगा वाटर अलग हो जाएगा, तो उसको क्रैकिंग बोलते हैं। लीकिंग तो लीकिंग हो गया, कहीं से छूटना किस कोई चीज़, और सेडिमेंटेशन में बैठना होता है, ठीक है, सेडिमेंट हो जाना, नीचे सेटल डाउन हो जाता है कोई, ठीक है। तो क्रैकिंग होता है सेपरेट होना दो मिक्सचर का, बिल्कुल complete separation is called cracking. Next question is question number 33, somatostatin is released from. तो सोमेटोस्टेटिन कहाँ से रिलीज होता है हमारे पास? सोमेटोस्टेटिन रिलीज होता है पेनक्रियाज से, सोमेटोस्टेटिन रिलीज होता है। सोमेटोस्टेटिन हार्मोन जो है वो पेनक्रियाज से निकलता है। तो ये हमारी वीडियो पे है, आप प्रीव्यू वीडियो चेक कर सकते हो। हार्मोन के ऊपर मैंने बहुत अच्छी वीडियोस बनाई हुई हैं जो आपको कभी भूलेगी भी नहीं, ऐसा ट्रिक जो है वो ट्रिक के थ्रू बनाई हुई है। तो सोमेटोस्टेटिन पेनक्रियाज से तीन हार्मोन निकलते हैं हमारे पास, सोमेटोस्टेटिन, ग्लूकागोन, ग्लाइकोजन और इंसुलिन, ठीक है। So next question is question number 34, which one among the following is not a part of aerosol container system. तो एरोसोल के कौन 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 से इसमें से पार्ट हैं और कौन सा नहीं है? तो एक्चुएटर भी होता है, वाल्व भी उसमें होती है और माउंटिंग कप भी उसके ऊपर होता है, लेकिन जो उसमें गद्दी ऐसा कुछ नहीं होता, वैड वगैरह कुछ नहीं होता। The next question is question number 35, which is test used for syphilis. Syphilis के लिए टेस्ट हमारे पास क्वेश्चन, इसका ऑप्शन डी जो है is right. VDRL test हमारे पास होता है सिफिलिस के लिए। इलिस, एलिसा टेस्ट जो है होता है एच आई वी एड्स के लिए होता है। और वेस्टर्न ब्लॉट जो है ये, ये भी एच आई वी के लिए होता है। एच आई वी में एच आई वी जो, अ, अ, है हमारे पास उसके पॉजिटिव उसके टेस्ट के लिए होता है ये, तो ये कम्बिनेशन में ही होता है, अ, हमारे पास। तो ये एलिसा से ही रिलेटेड है, एड्स से ही रिलेटेड है western blot test. Question number 36, tocopherol is the alternative name of vitamin. तो कौन से विटामिन का जो है वो अल्टरनेटिव नेम है टोकोफेरोल? तो ये इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, ई। ई को जो है हम विटामिन ई को हम टोकोफेरोल बोलते हैं, ठीक है। तो जो विटामिन हैं वो 5 होते हैं, A B C D, sorry A B C ई और के, सॉरी फाइव नहीं सिक्स बोलेंगे, A B C D E और के, तो ये सिक्स बन जाते हैं। तो सिक्स विटामिन होते हैं और विटामिन ई को बोलते हैं tocopherol. Question number thirty seven, diluent is, diluents जो होते हैं वो यूज़ किए जाते हैं टैबलेट में, किसके लिए यूज़ किए जाते हैं? तो वो increase the bulk of tablet, tablet को थोड़ा बल्कि बनाने के लिए, थोड़ा फॉर्म में लाने के लिए, थोड़ा बड़ा करने के लिए हम उसमें डाइल्यूएंट्स यूज़ करते हैं। जैसे मान लो ड्रग को एक सिंपल कॉन्स्टिट्यूएंट से अगर हम बनाए तो वो बहुत माइन्यूट, बहुत छोटी बनेगी, इसलिए हम उसको साइज़ को इंक्रीज़ करने के लिए, एनहांस करने के लिए हम उसमें डाइल्यूएंट यूज़ करते हैं। Question number thirty eight, D fructose on simple reduction gives, तो डी फ्रक्टोज जो है सिंपल रिडक्शन होने पर हमें mixture of mannitol and sorbitol जो है वो देती है। सॉर्बिटोल मैनिटोल का मिक्सचर हमारे पास डी फ्रक्टोज बनाता है। सो, दोस्तों मैं इसके ऊपर कोशिश करूँगी शुगर्स के ऊपर, सिंपल शुगर के ऊपर मैं आपको एक वीडियो बनाऊँ और सारे टेस्ट रिलेटेड जो है जैसे H I V AIDS, thyroid, इनके लिए भी मैं वीडियो बनाऊंगी। लेकिन अभी मेरी एक ही कोशिश रहेगी कि मैं ये सब जो है जो प्रीवियस QUESTION PAPER है इसको कंप्लीट करूँ। तो ये पार्ट जो होता है बहुत लंबा हो जाता है और बोरिंग हो सकता है, इसलिए मैं इसको पार्ट में डिवाइड करके बना रही हूँ। तो नेक्स्ट पार्ट मैं अभी इसके बाद डालूँगी, अभी इस आपके लिए इतना ही इनफ है। तो थैंक यू सो मच। अगर वीडियो अच्छी लगे तो आप ज़रूर इसको लाइक करें और मेरी बाकी वीडियोस भी देखें, उसमें मैंने ट्रिक्स के थ्रू बताया हुआ है काफ़ी कुछ चीज़ें, हार्मोन्स किए हुए हैं, एसेंशियल अमाइनो एसिड कंप्लीट किए हुए हैं। So thank you so much for supporting me guys.